हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आशा करते हैं कि आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के हमारे सारे वीडियोस को आप सबने ज़रूर से देखा होगा। विशेष रूप से चूँकि हम लोग आज ये वॉइस का दूसरा लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं, तो आज हमारा वॉइस का ये सेकंड लेक्चर है, तो हम आपसे आशा करते हैं कि आप हमारे वॉइस के फर्स्ट लेक्चर को ज़रूर से देखे होंगे। और वॉइस के फर्स्ट लेक्चर को देखना बेहद ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि वॉइस के सेक्शन को यदि आगे आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक होती है उनको कई जगहों पे दिक्कत होती है, और वॉइस के फर्स्ट लेक्चर में ऐसे सभी तथ्यों पे, ऐसे सभी बातों पे, सभी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पे हमने आपके साथ डिटेल में चर्चा करी थी। तो यदि आप में से किसी का वॉइस का फर्स्ट पार्ट छूट गया हो तो आप उसको जाकर ज़रूर से देख लीजिए, ताकि आपको सेकंड पार्ट से या वॉइस के आगे के किसी भी पार्ट को देखने में, किसी भी रूल एंड कॉन्सेप्ट को समझने में कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। ठीक है, चलिए तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं से कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के पहले हम आपको बताते चले कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने वॉइस के जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे उनको समझने के बाद प्रेजेंट इंडिफरेंट से पढ़ना शुरू किया था और प्रेजेंट इंडिफरेंट के स्ट्रक्चर को हम लोगों ने समझा था। लास्ट क्लास में हमने आपको रिवाइज करवाया था, जो हमने आपको टेंस में पढ़ाया था, क्या आ, हम आपको रिवाइज करवाए थे। तो हम आपको रिवाइज करवाते हुए ये समझाने का प्रयास किए थे कि किसी भी गिवन सेंटेंस के टेंस और वॉइस को आप कैसे पहचानेंगे और उसके कुछ रूल्स एंड कॉन्सेप्ट भी, जिसमें आ, हम लोग पढ़ते हैं कि वॉइस में वर्ब का जो फॉर्म है वो चेंज करता है। वॉइस में वर्ब चेंज करता है, कैसे चेंज करता है? एक्टिव से पैसिव में, और एक्टिव में यदि कैसा होता है तो पैसिव में उसको हम लोग किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं, इस पे हमने आपको डिटेल में चर्चा करी थी। उसका एक टेबल कह सकते हैं हमने आपको लिखवाने का प्रयास किया था और फिर उसके माध्यम से प्रेजेंट इंडिफरेंट के स्ट्रक्चर को हम लोगों ने पढ़ा था और स्ट्रक्चर बेस्ड या टेंस के स्ट्रक्चर बेस्ड एक्टिव पैसिव को हम लोगों ने पढ़ना शुरू किया था, जिसमें हमने आपको प्रेजेंट एंड डिफरेंट से शुरू किया था। और प्रेजेंट एंड डिफरेंट में हम आपको दिखाते चले, प्रेजेंट एंड डिफरेंट में यहाँ तक के इस क्वेश्चन को हम लोगों ने सॉल्व किया था। अब आइए इसके आगे के कुछ क्वेश्चन को यहाँ से हम लोग सॉल्व करते हुए आज के क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए इसके आगे चलते हैं फटाफट बिना किसी देरी के, और यहाँ पे फिर वही कॉन्सेप्ट हम आपको रिवाइज करवाते हैं कि हमने आपको पिछले क्लास में क्या बताया था। कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो तो उस सेंटेंस में सबसे पहले आपको क्या पकड़ना होता है, मेन वर्ब को, फिर उसके बाद उसके सब्जेक्ट को, फिर उसके बाद उसके ऑब्जेक्ट को। और ये देखिए ये पूरा का पूरा लुक आफ्टर है, ये फ्रेजल वर्ब है। ठीक है, तो हमने आपको बताया था पिछले क्लास में कि सेंटेंस का जो भी सेंटेंस आपको गिवन होता है एक्टिव का, उसका मीनिंग, मोड और टेंस चेंज नहीं करता है। उसमें यदि किसी ईडियम्स की यूज की गई हो तो हम लोग उसको चेंज नहीं कर सकते। यदि किसी फ्रेजल वर्ब का यूज़ किया गया हो तो उसमें वर्ब के साथ जो प्रेपोजिशन अटैच होता है उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते और ना ही हम लोग उसको रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है।
चलिए अब यहाँ पे आ जाइए, तो ये हमारा लुक था वर्ब। अब लुक कौन सा वर्ब का फॉर्म है, तो ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। और हमने आपको पहले से बता रखा है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या फिफ्थ फॉर्म को हम लोग किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं is am are plus verb के थर्ड फॉर्म में, is am are plus verb के थर्ड फॉर्म में। अब आ जाइए, सबसे पहले आप सेंटेंस में चेक कीजिए is am are plus verb का थर्ड फॉर्म कहाँ पे गिवन है। सबसे पहले is M R तीनों में से कौन सा लगेगा ये आप तय कर लीजिए। ये कैसे तय होता है, इसके अकॉर्डिंग प्लांट में देखिए यहाँ पे एस लगा हुआ है, एस लगा हुआ है मतलब ये प्लूरल है, ये प्लूरल है मतलब इसके साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, is M R तीनों में क्या यूज़ करेंगे, तो यूज़ करेंगे आर का। अब आप सारे सेंटेंसेस में जितने भी ऑप्शंस आपको गिवन है इसमें चेक कीजिए, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पे दिखा, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है तो ये क्या हो गया, ये ऑप्शन रॉन्ग हो गया। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये रॉन्ग हो गया। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये रॉन्ग हो गया। आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। आप देख पा रहे हैं कितना आसान होता है। इसी तरीके से हमने आपको एक्टिव पैसिव को या जो भी सेंटेंस आपको गिवन होता है उसका एक्टिव पैसिव यानी कि वॉइस चेंज करना हम, हमने आपको लास्ट क्लास में सिखाया था। और हम जिस तरीके से यहाँ पे आपको क्वेश्चन को लगा कर दिखा रहे हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखा रहे हैं, जो अप्रोच हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं सेम अप्रोच आपको यूज़ करना होगा, चाहे सेंटेंस छोटा हो या बड़ा हो। छोटा मतलब जैसे मान लीजिए सेंटेंस आपको इस तरीके का मिलता है तो भी आपको वही अप्रोच यूज़ करना है, और सेंटेंस यदि आपको इस तरीके के बड़े-बड़े आपको दिखाई पड़ते हैं तो भी आपका अप्रोच वही रहेगा, कॉन्सेप्ट वही रहेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सेंटेंस काफ़ी बड़ा सा दिखाई दे रहा है और ये इसके जो पैसिव भी हैं ये भी काफ़ी बड़े से आपको दिखाई दे रहे हैं। इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली क्या कीजिए, आप इसके मेन वर्ब को पकड़िए। तो हमारा मेन वर्ब क्या हो गया, वॉशेस। ठीक है, अब इसका सब्जेक्ट क्या है, द पुअर वॉशर वुमेन, ये हो गया हमारा सब्जेक्ट। ठीक है, डर्टी क्लोथ्स ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, और बाकी से हमें कोई मतलब नहीं होता। इसको हम बाई के पहले भी लिख सकते हैं, बाई के बाद भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए डर्टी क्लोथ्स, अब क्लोथ्स के लास्ट में क्या लगा हुआ है, एस ई एस लगा हुआ है, मतलब ये क्या हो गया, प्लूरल। और ये जो वॉशेस है ये कौन सा फॉर्म है, तो ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। तो अब इसका जब पैसिव बनाएंगे तो क्लोथ्स प्लूरल है, इसके अकॉर्डिंग हम क्या यूज़ करेंगे, आर, तो आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब सिंपली आप सारे सेंटेंस में जाइए, चेक कीजिए आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पे है क्या, नहीं तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म इसमें है, ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है? आप पूरे सेंटेंस को मत पढ़िए, इस तरीके से पूरे सेंटेंस को, पूरे क्वेश्चन को पढ़ के आपको अपने टाइम को जाया बर्बाद नहीं करना है। इस तरीके का अप्रोच आप डेवलप कीजिए और इस तरीके के अप्रोच के साथ आप किसी भी एक्टिव का पैसिव बना सकते हैं। हम आपको सारा का सारा एक्टिव से पैसिव हम आपको पहले भी बोल चुके हैं, फर्स्ट लेक्चर में भी हमने आपको, वॉइस के फर्स्ट लेक्चर में भी हमने आपको बोला है। हम लोग एकदम basic level से, जीरो लेवल से, फाउंडेशन लेवल से पढ़ना शुरू करेंगे और यहाँ से हम आपको लेकर चलेंगे एडवांस लेवल तक। आप सभी जगहों पे देखेंगे ऐसे ही छोटे से अप्रोच के साथ हम लोग गिवन सेंटेंस का, गिवन क्वेश्चन का वॉइस आसानी से चेंज कर लेंगे। ठीक है, चलिए तो यहाँ से आगे लेकर चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए आपके CHSL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है।
अब इसमें भी देख लीजिए ये क्या है, तो ये है हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये मेन वर्ब, ये क्या है हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है ऑब्जेक्ट, और वेरी वेल से हमें कोई मतलब नहीं, ये ठीक है। चलिए अब <clears throat> ऑब्जेक्ट क्या है, सितार, सितार कैसा है, सिंगुलर, ठीक है। और ये क्या है, तो ये प्ले है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, मतलब कि इसके साथ हम क्या यूज करेंगे, इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या यूज करेंगे, इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आ जाइए चेक कर लें, इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, कैंसिल। इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, कैंसिल। इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, कैंसिल। इज प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो है, तो ये आंसर। बात समझ में आ रही है, देख रहे हैं आप, देख पा रहे होंगे कितने आसानी से हम लोग क्वेश्चन के साथ यहाँ पे खेल रहे हैं। इसी तरीके से आपको अपने एग्जाम में जाके, SSC में एग्जाम में जाके आपको क्वेश्चन के साथ खेलना है, इसी अप्रोच के साथ वहाँ पे जाकर खेलना है और आपका अपना खुद का सिलेक्शन करवाकर बाहर निकलना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन में, फिर से हम लोग वही अप्रोच डेवलप करते हैं, उसी अप्रोच का हम लोग यूज करते हैं। देखिए हमारा मेन वर्ब क्या है, we move, subject we, object lawn, ठीक है। वंस एवरीवेयर, इसे हमें कोई मतलब नहीं है, एवरीवेयर लिखा है कि एवरी मंथ लिखा है, वंस लिखा है, क्या लिखा है हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब ये मो क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म है तो इसके साथ फिर वही बात, क्या यूज करेंगे, is am are plus verb का third form, is am are plus verb का थर्ड फॉर्म। अब ये देखिए ये लॉन कैसा है, सिंगुलर है, सिंगुलर है तो क्या लगेगा, इज लगेगा, तो इज के साथ हमें क्या चाहिए, वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखिए यहाँ पे है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल। इज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, कैंसिल। इज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, कैंसिल। इज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, है, है, तो ये हो गया आंसर। बात समझ में आ रही है। इस तरीके से एकदम आसान से कूल माइंड होके आपको सारे के सारे क्वेश्चन का एक्टिव से पैसिव बनाना होता है। बात समझ में आ रही है। अब आइए यहाँ पे चलें। देखिए पुलिस कैसा होता है, तो पुलिस होता है प्लूरल। पुलिस कैसा होता है, प्लूरल वर्ब लेता है, प्लूरल। ये देखिए बीट कैसा है, तो ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ये क्या है, तो यही है हमारा मेन वर्ब, ये है हमारा सब्जेक्ट, और ये क्या है, अ नंबर ऑफ प्रोटेस्टर्स। ये क्या है, ये हमारा ऑब्जेक्ट ऑफ प्रोटेस्टर के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, एस ई एस लगा हुआ है। अर्थात ये कैसा है, ये है प्लूरल, प्लूरल है तो इसके साथ क्या यूज करेंगे, आर का यूज करेंगे। अब हम इसके आंसर में क्या ढूंढेंगे, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो बीट बैट बिटन, तो आर प्लस बीटन हमें चाहिए। चलिए हम लोग आर प्लस बीटन को ढूंढना शुरू करें। चलते हैं पहले क्वेश्चन में। देखिए आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, तो ये कैंसिल। आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, ये नहीं है, तो ये भी कैंसिल। अब देखिए यहाँ पे आपको इस प्रकार के क्वेश्चन में थोड़ी सी दिक्कत जाती है। क्या दिक्कत जाती है भाई, अब किसी भी ऑप्शन में लिखा हुआ नहीं है आर, ठीक है, मतलब या तो कहीं ना कहीं हम लोगों से, ठीक है, हम लोगों से ये एरर हो गया है, या नहीं तो ये बिट बेट बिटन इसके फॉर्म में कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकती है। तो फिलहाल हम लोग इसको मान के पढ़ रहे थे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। हम लोग क्या करेंगे, तो किसी एक क्वेश्चन को ठीक कर लेते हैं यहाँ पे आर, ठीक है। A number of protesters are beaten by the police the night before. अच्छा, यहाँ पे द नाइट बिफोर है, लास्ट नाइट होना चाहिए था। मतलब यहाँ पे यदि आर कर दें और यहाँ पे भी पहले वाले ऑप्शन में भी यहाँ पे भी यदि हम आर कर दें तो हमारा आंसर क्या बनेगा, ये तो आर करने के बावजूद गलत हो जाएगा। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना होगा, वर की जगह लिखना होगा आर। ये प्रिंटिंग एरर हो गया, आप इसको ठीक कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आर के साथ बिंग लगाएं तो भी ये गलत है, मतलब ये क्वेश्चन प्रिंटिंग में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत है, छोड़ दीजिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। छोड़ते हैं इस क्वेश्चन को, हम लोग स्किप करते हैं इस क्वेश्चन को, चलते हैं आगे। In the evening we water the plants, ठीक है, we water the plants. यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब। वाटर का मतलब पानी भी होता है, वाटर का मतलब पानी देना, पटाना भी होता है, इरिगेशन करना भी होता है, ठीक है। ये क्या है, ये है सब्जेक्ट और ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्लास में देखिए इस लगा हुआ है, अर्थात हम जब पैसे में इसका आंसर ढूंढेंगे तो पैसे में हम क्या करेंगे, ये वाटर क्या है, तो ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, अर्थात हम ढूंढेंगे आर प्लस वर्ब का third form, are plus verb का third form, are plus verb का थर्ड फॉर्म है नहीं, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है नहीं, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है नहीं, आर प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, है तो ये हो गया मेरा आंसर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब इसके बाद हम लोग थोड़ा सा टेंस को चेंज करते हैं, क्योंकि प्रेजेंट एंड डिफरेंट को बनाना हम लोगों ने सीख लिया है। अब आइए हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस को बनाना सीखते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का देखिए स्ट्रक्चर क्या होता है। हालांकि इन सभी को हम पहले इकट्ठा एक साथ आपको पढ़ा चुके हैं, हमने आपको बताया था पिछले क्लास में ही कि आप इन सबको लिख के एक जगह पे रख लीजिए, टेबल के फॉर्मेट में रख लीजिए, उसको याद कर लीजिए। ये सब आपको एक्टिव से पैसिव में चेंज करने में काम आएंगे, मदद करेंगे। यहाँ पे देखिए एक्टिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में एक्टिव का स्ट्रक्चर होता है is am are, is am are, is am are के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो इज एम आर के साथ हम लोग यूज करते हैं वर्ब के थर्ड, सॉरी फोर्थ फॉर्म का। इज एम आर के साथ वर्ब के थर्ड, फोर्थ फॉर्म का यूज करते हैं एक्टिव में। अब जब इसको हम लोग पैसिव में कन्वर्ट करते हैं, इसको जब हम लोग पैसिव में कन्वर्ट करते हैं तो हम लोग यूज करते हैं is am are, is am are plus being. यहाँ पे यूज करते हैं बिंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्लस बिंग के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। फिर से इसको समझें, एक्टिव का स्ट्रक्चर होता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में एक्टिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, is am are plus verb की I N G form, fourth form. उसको हम लोग पैसे में जब कन्वर्ट करते हैं तो कन्वर्ट करके क्या लिखते हैं, is am are plus being plus verb की third form, is am are plus being plus verb की थर्ड फॉर्म। आइए इस स्ट्रक्चर का यूज करके यहाँ पे जो सेंटेंस हम लोगों को गिवन है इनका हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए ये क्या है, तो ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है इज एम आर। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या देखने को मिला, is M R plus verb की थर्ड फॉर्म, ठीक है। अब देखिए इसका जरा टेंस हम लोग पहचानना सीखे, तो टेंस पहचानने के लिए ये क्या है, तो ये है प्रेजेंट। ये क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, वर्ब के फिफ्थ फॉर्म के कारण इसको बोलेंगे हम लोग प्रेजेंट। ये क्या है, I N G form है, I N G form के कारण इसको हम लोग क्या बोलेंगे, तो इसी को हम लोग बोलेंगे कंटिन्यूअस। ये हमने आपको पहचाना लास्ट क्लास में भी बताया था, ठीक है। आगे भी हम आपको ये सारी चीज़ें रिपीट कर करके याद दिलाते रहेंगे ताकि आपके जुबान पे ये सारी चीज़ें चढ़ जाए और आपसे अनजाने में भी कोई क्वेश्चन गलत न होने पाए। तो ये हो गया is M R plus verb की थर्ड फॉर्म प्रेजेंट कंटिन्यूअस। ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ये मेक है हमारा मेन वर्ब, ठीक है। अब is M R plus verb की फोर्थ फॉर्म यदि गिवन हो तो इसको हम किसमें कन्वर्ट करते हैं, सबसे पहले सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक दूसरे से इंटरचेंज करते हैं। इंटरचेंज करेंगे तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा अ टेबल, अ टेबल। अब ये चूँकि सिंगुलर है इसलिए इसके साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इज़ का यूज़ करेंगे, इज़। और फिर पैसे में क्या यूज़ करते हैं, तो बिंग का यूज़ करते हैं। बिंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो मेक का थर्ड फॉर्म क्या होता है, होता है मेड। मेड के साथ जनरली क्या यूज़ करेंगे हम लोग, प्रेपोजिशन बाय का बाय यूज़ करेंगे हिम। ये बन गया इस क्वेश्चन का एक्टिव से पैसिव, और यदि ऐसा दिया हुआ हो तो इसमें कन्वर्ट करेंगे। ये एक्टिव दिया हो तो पैसिव, पैसिव दिया हो तो एक्टिव। बात समझ में आ रही है, इस तरीके से हम लोग कन्वर्ट करेंगे। आइए सेकंड वाले का भी हम लोग फटाफट कन्वर्ट करते चले। तो इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, इसका आंसर बन जाएगा the flute, the flute is, is being, the flute is being played, the flute is being played by, played by you, the flute is being played by you. बात समझ में आ गई। इस तरीके से हम लोग एक्टिव पैसिव में इनको कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग चलते हैं अपने एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ एक क्वेश्चन को, उनके पैटर्न के कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। चलिए तो इस क्वेश्चन में आ जाए हम लोग। सबसे पहले ये देखिए इज एम आर मिल गया, इज एम आर के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म मिल गया, आर क्या है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, तो इसके कारण हो गया प्रेजेंट। ये क्या है, ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसके कारण हो गया कंटिन्यूअस, तो इसके कारण हो गया प्रेजेंट, इसके कारण हो गया कंटिन्यूअस, तो इसका टेंस क्या हो गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस। अब आ जाइए यहाँ पे हम लोग देखते चले। अब यहाँ पे देखिए ये क्या है, तो ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है बिल्डिंग क्या है हमारा मेन वर्ब, ये क्या है ये हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट कैसा है सिंगुलर। अब जब इसका पैसे बनाए तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए इज, हम लोगों को क्या चाहिए इज के साथ बिंग प्लस वर्ब का third form, is being plus verb का थर्ड फॉर्म आ जाइए ढूंढ ले, इज बिंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है नहीं है तो cancel, is being plus verb का थर्ड फॉर्म है नहीं है तो cancel, is being plus verb का थर्ड फॉर्म है नहीं है तो cancel, is being plus verb का थर्ड फॉर्म है, है तो ये हो गया आंसर।
बात समझ में आ रही है। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कितना आसान होता है हम लोगों के लिए क्वेश्चन के साथ खेलना। यदि हम लोग कॉन्सेप्ट को सीख जाते हैं तो, और हम बार-बार सारे स्ट्रक्चर को, सारे फॉर्मेट को बार-बार हम क्यों रिपीट कर रहे हैं, बार-बार क्यों बोल रहे हैं भाई आपके साथ, ताकि आपको सुन सुन कर भी ये सारे फॉर्मेट जुबान पे याद हो जाएं। नेक्स्ट यहाँ ये और देखें, यहाँ हम लोग इसमें भी क्या लगा हुआ है, तो इस क्वेश्चन में आप ध्यान से देखिए इसमें क्या लगा हुआ है, इज एम आर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये हमारा सब्जेक्ट, ये असेंडिंग है हमारा मेन वर्ब, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। बात समझ में आ रही है। अब चलिए जब इसका हम लोग पैसिव बनाएंगे तो सबसे पहले ये ऑब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो हम इसका पैसिव बनाएंगे। हमें क्या चाहिए, तो is M R plus verb के I N G form को हम लोग पैसिव में किस में कन्वर्ट करते हैं, तो पैसिव में इसको कन्वर्ट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं is am are plus being plus verb का third form, is am are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। चूंकि एवरेज कैसा है, सिंगुलर है, सिंगुलर है तो इसके साथ हम लोग वर्ब कैसा यूज करेंगे, इज। तो हमें ऑप्शन में क्या ढूंढना होगा, is plus being plus verb का third form, is plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। आइए जरा ढूंढना हम लोग शुरू करें। यहाँ देखिए is plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, नहीं है तो cancel. Is plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, नहीं है तो cancel. Is plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। यहाँ देखिए is plus being plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दिया, दिखाई दिया तो ये है answer, that is option number A बना हमारा आंसर। ठीक है, क्लियर है। चलिए यहाँ से बोर्ड को क्लीन करते हैं, कुछ और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और ढूंढे जरा कुछ बड़ा सा क्वेश्चन है क्या अपने पास। ये थोड़ा बड़ा दिख रहा है। चलिए इन दो ही क्वेश्चन बचे हैं, इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे लगाते चले। चलिए यहाँ पे आते हैं हम लोग, हमारा मेन वर्ब क्या है, तो मेन वर्ब है गोइंग। ये देखिए मेन वर्ब क्या है, ये, ये क्या है, सब्जेक्ट। ठीक है, ये to open, going to open, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, going to open the shop, going to open the shops. ठीक है, तो ये थोड़ा सा अलग है, ये क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है ये यहाँ पे हम लोगों को डिस्कस करने के लायक नहीं है। ये इन्फिनेटिव का क्वेश्चन, इन्फिनेटिव का क्वेश्चन क्यों है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, टू प्लस वर्ब की first form, to plus verb की फर्स्ट फॉर्म, तो इसको किस में कन्वर्ट करते हैं, टू बी प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। अब देखिए यदि आप उस क्वेश्चन को या उस कॉन्सेप्ट को, अर्थात हमने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि टू प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म ये होता है एक्टिव में, इसका जब पैसिव बनाते हैं तो इसके बदले हम लोग यूज़ करते हैं टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या यूज़ करते हैं, तो इसके जगह हम लोग यूज़ करते हैं टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब जब भी कभी आपको टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे तो आप सिंपली ढूंढ लीजिए टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखिए अभी हमने आपको इन्फिनेटिव का एक्टिव से पैसिव बनाना नहीं सिखाया है, आप सिंपली ऑप्शन में इसको ढूंढिए। सिंपली ऑप्शन में देखिए इसमें कहीं भी टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो cancel. To be plus verb का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। ये देखिए टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। ये देखिए टू बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, है तो ये हो गया आंसर।
देख रहे हैं कितना आसान होता है क्वेश्चन के साथ खेलना। तो फिलहाल हम लोग चल रहे थे कंटिन्यूअस में, फिलहाल हम लोग चल रहे थे कंटिन्यूअस में। ये क्वेश्चन है अपने कंटिन्यूअस का। आइए इसको हम लोग यहाँ पे बनाना शुरू करें। ये इज एम आर, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये हमारा मेन वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट, ठीक है, और बाकी से हमें कोई मतलब नहीं है। अब सबसे पहले देखिए यहाँ पे स्टेट्स, ये कैसा है, प्लूरल है, प्लूरल है तो is M R plus verb के I N G verb को हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं, किसमें कन्वर्ट करते हैं, तो is am are plus being plus verb के थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है प्लूरल, तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म। आ जाइए ऑप्शन को सिंपली चेक कीजिए, are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। Are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। Are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। यहाँ देखिए are plus being plus verb का थर्ड फॉर्म है क्या, है, है तो ये हो गया आंसर। देख रहे हैं, तो केवल वर्ब को भी आप पकड़ लेंगे तो केवल वर्ब के हेल्प से भी आप सेंटेंस का या जो भी आपको क्वेश्चन गिवन होता है उसका पैसिव या उसका जो वॉइस है आप उसको चेंज कर सकते हैं, एक्टिव से पैसिव में, पैसिव से एक्टिव में, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले टेंस पे, प्रेजेंट परफेक्ट। अब देखिए प्रेजेंट परफेक्ट जो है इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, तो प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर क्या होता है भाई, तो प्रेजेंट परफेक्ट का स्ट्रक्चर होता है हैज़ या हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये होता है एक्टिव में, कहाँ होता है, ये होता है एक्टिव में, तो आप इसको याद रखिएगा। एक्टिव का स्ट्रक्चर क्या होता है प्रेजेंट परफेक्ट का, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। पैसिव में जब कन्वर्ट करते हैं तो पैसिव में क्या यूज करते हैं, तो पैसिव में हम लोग यूज करते हैं हैज़ या हैव, पैसिव में यूज करते हैं हैज़ या हैव प्लस बिन, हैज़ या हैव प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं और इन सारे क्वेश्चंस का हम लोग एक्टिव से पैसिव बनाना शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने आपको पहले से बता रखा है, किसी भी गिवन सेंटेंस में सबसे पहले आपको वॉइस चेंज करने के लिए क्या पकड़ना है, मेन वर्ब, मेन वर्ब पकड़ना है, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ये देखिए ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये है सब्जेक्ट, ये क्या है, ऑब्जेक्ट। और ये देखिए ये जो शॉर्ट है ये एक ऐसा वर्ब है, जैसे <clears throat> इसके पहले हम लोगों ने एक क्वेश्चन को सॉल्व किया था जिसमें कट था, सी यू टी कट। तो हमने आपको बताया था कि कट का तीनों फॉर्म सेम होता है, in the same way sort का भी सेम होता है, सॉर्ट सॉर्ट सॉर्ट, सॉर्ट का भी तीनों फॉर्म सेम होता है। तो तीनों फॉर्म से हम लोगों को मतलब नहीं होता है, वॉइस में हम लोगों को मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ वर्ब के थर्ड फॉर्म से, ठीक है। तो यदि सेंटेंस एक्टिव में लिखा होगा तो उसका फर्स्ट फॉर्म यदि होगा और फर्स्ट फॉर्म थर्ड फॉर्म यदि किसी वर्ब का सेम होता है तो वहाँ पे हम में से बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है। कन्फ्यूजन क्यों होता है इसकी चर्चा भी हमने आपके साथ पहले, इसके पहले वॉइस के पार्ट वन में भी की थी, टेंस पार्ट वन में भी हमने आपके साथ किया था। क्या किया था भाई, तो हमने बताया था कि हम सबों का एक कॉमन सा आदत होता है।
कॉमन सा माइंडसेट होता है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में ईडी ऐड करके हम लोग उसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म बना देते हैं। तो कहीं भी थर्ड फॉर्म लिखना हो तो हम लोगों की एक हैबिट बन चुकी होती है, ईडी लगा दे, जैसे शॉर्ट है सॉर्टेड लिख दें, शॉर्ट है सॉर्टेड लिख दें। ऐसा यहाँ पे नहीं करना है, शॉर्ट का थर्ड फॉर्म भी शॉर्ट ही होता है, इसलिए हम इतना आपको समझा रहे थे, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है। ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है। ऑब्जेक्ट इधर आएगा, सब्जेक्ट इधर जाएगा, ठीक है। ये बात तो समझ में आ रही होगी आपको। ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, प्लूरल है तो पैसिव में इसके साथ हम क्या यूज करेंगे, हैव. तो यदि हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म एक्टिव में गिवन हो तो उसका पैसिव कैसे बनाते हैं, पैसिव बनाते हैं हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का third form, has है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आइए इसको हम लोग जरा बनाते हैं। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा हमारा slogans, slogans have, slogans have been, have been sought, slogans have been sought by us, slogans have been sought by us, ठीक है। अब देखिए आप में से कई बच्चे यदि पहले से अवेयर हैं, आप में से कुछ बच्चे यदि पहले से कहीं से क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उनको यहाँ पे देखने को मिलता है कि कई बार यहाँ पे अस का यूज़ नहीं किया गया होता है, ये बाई का यूज़ भी नहीं किया गया होता है, और वहाँ पे आप देखेंगे कि यहीं पे फुल स्टॉप लगा के आंसर बना दिया गया होता है। तो यदि आप इतना लिखेंगे तो भी करेक्ट है, और यदि आप इस पूरे सेंटेंस को यहाँ तक बाई अस तक लिखेंगे तो भी ये करेक्ट है। क्यों करेक्ट है? क्योंकि इसका रूल ये है कि यदि प्रोनाउन के रूप में यदि किसी भी गिवन एक्टिव, किसी भी गिवन एक्टिव वर्ब का जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट यदि वी हो, प्रोनाउन के रूप में वी हो या दे हो, वी हो या दे हो, वी हो या दे हो, तो आप पैसिव में उसका यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। तो आप पैसिव में उसका यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। इस बात को ठीक से समझिए। यदि वी या दे किसी भी active voice के सेंटेंस में, active voice के सेंटेंस में सब्जेक्ट का रोल प्ले कर रहा हो तो पैसिव में आप उसका यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। ठीक है, बात समझ में आई। चलिए, तो ये दोनों ही सही है। अब नेक्स्ट इस क्वेश्चन का भी आइए हम लोग यहाँ एक्टिव से पैसिव बना लें। हमारा मेन वर्ब क्या है, तो मेन वर्ब है सेल। ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है। सिंगुलर है तो क्या यूज करेंगे, हैज का यूज करेंगे। तो पैसिव का स्ट्रक्चर हमारा क्या बनेगा, हैज है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को किसमें चेंज करते हैं, हैज है प्लस बिंग, हैज है प्लस बिन प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, हैज है प्लस बिन प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में चेंज करते हैं। देखिए इसका आंसर क्या बन जाएगा, इसका आंसर बन जाएगा the boat, the boat has, the boat has been sailed, the boat has been sailed by, by the sailor, the boat has been sailed by the sailor.
बात समझ में आ रही है? तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पे अभी सीखे कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का एक्टिव का कोई भी सेंटेंस गिवन हो तो उसका पैसिव हम लोग कैसे बनाएंगे। अब आइए इसका भी प्रैक्टिस हम लोग करते हैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के माध्यम से, कुछ ऐसे क्वेश्चन के माध्यम से जिस पैटर्न में आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एग्जाम के पैटर्न वाले क्वेश्चन से या एग्जाम के प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन के माध्यम से आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को लगाना सीखते हैं, इनका वॉइस हम लोग चेंज करना सीखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या गिवन है, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आप जरा देखिए इसका टेंस हम कैसे पहचानेंगे ये भी हम आपको बताते चले। तो हमने आपको बताया था हैज़ क्या है, तो हैज़ है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। आपको यदि याद नहीं आ रहा हो तो एक बार फिर से हम आपको यहाँ पे लिख के दिखाते चले। देखिए ये हैव होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, हैव होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म क्या होता है हैड, थर्ड फॉर्म क्या होता है हैड, फोर्थ फॉर्म क्या होता है हैविंग, फोर्थ फॉर्म क्या होता है हैविंग, फिफ्थ फॉर्म क्या होता है हैज़। तो हैज़ क्या हो गया वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। तो हमने आपको पहले से पढ़ा रखा है कि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कहीं भी आपको दिखाई दे या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म दिखाई दे, उसके कारण उस सेंटेंस का टेंस हम लोग क्या डिसाइड करते हैं, तो इसके कारण हम लोग वर्ब का टेंस डिसाइड करते हैं कि इसका टेंस क्या है भाई, तो इसका टेंस हम लोग बताते हैं प्रेजेंट। और देखिए हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, या has had had having has, यानी ये जो अभी हम हैज़ का पांचों फॉर्म लिख रहे थे उसमें से किसी भी फॉर्म के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो इसी के कारण हम लोग इसको कहते हैं परफेक्ट। क्या कहते हैं? परफेक्ट कहते हैं। तो यहाँ पे आप टेंस को पहचानना भी सीख रहे हैं और टेंस को पहचानने का जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सीखा है वो यहाँ पे साथ साथ हम लोगों का रिवाइज भी हो रहा है। ठीक है, तो अब आइए हम लोग वॉइस को चेंज करना सीखें। ये हमारा मेन वर्ब है, हैज़ के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है, अर्थात ये एक्टिव में है। B E B plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है, अर्थात ये पैसिव में नहीं है, ये है एक्टिव में। ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। अब जब इसको हम पैसिव में चेंज करेंगे तो हम किस में लिखेंगे, तो पैसिव में हम लिखते हैं हैज़ है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को कन्वर्ट करते हैं हैज़ है plus been plus verb के थर्ड फॉर्म में। अब देखिए ये जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर है, तो हम क्या यूज़ करेंगे पैसिव में, हैज़ प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आइए जरा चेक करें हम लोग, हैज़ प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या, नहीं है। ये देखिए हैज़ प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म और ये, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, तो ये थोड़ा सा गड़बड़ सा स्ट्रक्चर है, ये भी हमारा आंसर नहीं होगा। ये देखिए हैज़ प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये भी हमारा गलत है। ये देखिए हैज़ प्लस वर्ब का third form, has plus been plus verb का third form, has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, ये हो गया हमारा आंसर। इसमें देखिए इसको हम बोर्ड को क्लीन करके एक बार फिर आपको समझाते चले, ये has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म होना चाहिए था और ये रोट क्या है, ये रोट है वर्ब का सेकंड फॉर्म, इसलिए ये गलत हो गया। तो कुल मिला के हमारा आंसर क्या बना, आंसर बना ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए अगले क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर फिर से देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे फिर से आपको दिखाई दे रहा है हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये हो गया हमारा मेन वर्ब, ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के लास्ट में इस लगाया अर्थात ऑब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है। तो हैज़ हैव प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को किसमें कन्वर्ट करते हैं, has have plus been plus verb के थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। आइए हम लोग ऑप्शन चेक करें। ये देखिए have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, हाँ ये हो सकता है मेरा आंसर। ये देखिए have plus वो has sorry have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये रॉन्ग हो गया। Have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है, ये गलत हो गया। ये देखिए have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, दो दो ऑप्शन में मिल गए हमें, have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म। अब आप चेक कीजिए, ये जो सब्जेक्ट था एक्टिव का वही सब्जेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये जो ऑब्जेक्ट था वही ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आपस में इंटरचेंज ही नहीं किया, इसलिए ये ऑप्शन हो गया गलत। लेकिन यहाँ पे देखिए these these paintings, यहाँ लिखा हुआ है these paintings the prisoners, यहाँ लिखा हुआ है द प्रिजनर्स। यहाँ पे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक दूसरे से इंटरचेंज कर गया और हमें जो वर्ब का फॉर्मेट चाहिए था वो भी मिल गया। तो यदि कभी कभी यदि कभी किसी क्वेश्चन के दो दो ऑप्शन में आपको वर्ब के फॉर्म सेम दिखाई दे, वर्ब के फॉर्म सेम दिखाई दे, तो इस तरीके से आप सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को चेक कर लीजिएगा, इसके माध्यम से आपका आंसर मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो अब इस क्वेश्चन के आगे चलते हैं, हम लोग कुछ और क्वेश्चन को लगाना शुरू करते हैं। ये देखिए आपके सी एच एस एल 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, हैज़ मूव्ड, मतलब हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये हमारा मेन वर्ब, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो चलिए अब क्या क्या चेंज होगा भाई। सबसे पहले देखिए कि इसको हम लोग किसमें चेंज करते हैं, तो इसको हम लोग चेंज करते हैं हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, ऑब्जेक्ट है सिंगुलर, तो हम लोग का जो आंसर होगा, आंसर में हम लोग लिखेंगे has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म। आइए ढूंढना शुरू करें। Has plus been plus verb का third form, has plus been plus verb का third form, has plus been plus verb का third form, has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक ऑप्शन होगा। ये देखिए ये ऑब्जेक्ट था, ये बनेगा सब्जेक्ट, यहाँ पे सब्जेक्ट है, यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है, तो ये रॉन्ग हो गया, ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ गई। चलिए तो इसी तरीके से हम लोग क्वेश्चन को लगाते हैं। ये देखिए एक थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। <clears throat> आइए इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे लगाना शुरू करते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले ये क्या है, तो ये हमारा मेन वर्ब, ये क्या है, ये हमारा सब्जेक्ट। अब देखिए गिवन के साथ अवे, ये एक अवे वर्ड इसमें अटैच है प्रेपोजिशन, ठीक है, तो इससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम पैसिव बनाएंगे तो पैसिव में इस अवे को हम रिमूव नहीं कर सकते, ठीक है, इसको साथ ही में रखेंगे, गिव के साथ ही रखेंगे। अभी देखिए 27% ऑफ his wealth, ठीक है, इन चैरिटी। अब इन चैरिटी से हमें कोई मतलब नहीं है, आप उसको रख भी सकते हैं, नहीं भी रख सकते, ठीक है।
अब देखिए हमारा जो आंसर बनेगा वो किसके अकॉर्डिंग बनेगा, इन्हीं के अकॉर्डिंग। हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म गिवन दिया हुआ है, हैज़ गिवन दिया हुआ है। ऑब्जेक्ट कैसा है, 27% ऑफ हिज वेल्थ। अब यहाँ पे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का एक छोटा सा जो रूल है, कॉन्सेप्ट है, वो आपका काम आता है, ठीक है। वहाँ पे दो वर्ड आपको देखने को मिलता है, परसेंटेज और परसेंट, परसेंटेज और परसेंट। अब इसको ज़रा ठीक से हम लोग समझ लें। देखिए यदि परसेंट लिखा हुआ हो, क्या लिखा हुआ हो, परसेंट लिखा हो, तो परसेंट के बाद परसेंट ऑफ लिखा हुआ हो, इसके बाद ये जो नाउन आएगा ये जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेगा। ये प्लूरल होगा तो इसके साथ हम लोग प्लूरल वर्ब का यूज़ करेंगे, ये सिंगुलर होगा तो इसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे। लेकिन यदि आपके क्वेश्चन में कहीं भी परसेंटेज लिखा हुआ दिखाई दे, परसेंटेज लिखा हुआ दिखाई दे, परसेंटेज क्लास में क्या लगा, एज लगा हुआ है, ऐसा यदि आपको कहीं भी दिखाई दे, ऐसा यदि कहीं भी आपको दिखाई दे, तो इस कंडीशन में इसके बाद आने वाला नाउन, इसके बाद आने वाला वर्ब, सब का सब हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा लिखा जाएगा, सबका सब हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। बात समझ में आ रही है? चलिए तो अब यहाँ पे जरा देखिए इस क्वेश्चन में कि हम लोग जो ऑप्शन बनाएंगे, वॉइस को जब हम लोग चेंज करेंगे तो वॉइस को जब चेंज करेंगे तो ऑप्शन में हमें कैसा वर्ब चाहिए, सिंगुलर चाहिए या प्लूरल चाहिए, हैज चाहिए या हैव चाहिए। यहाँ पे देखिए क्या दिखाई दे रहा है, परसेंट, परसेंट के बाद लगा हुआ ऑफ, ऑफ के बाद क्या है, वेल्थ, वेल्थ क्या है, अनकाउंटेबल नाउन, वेल्थ क्या है, अनकाउंटेबल नाउन। अब अनकाउंटेबल नाउन है तो अनकाउंटेबल के साथ हम लोग वर्ब कैसा यूज करेंगे, सिंगुलर। अर्थात हमें ऑप्शन में चाहिए has plus been plus verb का third form, has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म। आ जाइए ढूंढना शुरू करें। देखिए इसमें has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। यहाँ पे आइए, has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म है, नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। ये देखिए has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म दिखा। अगला ऑप्शन भी देख ले, has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म यहाँ भी दिखाई दिया। अब यदि दो दो ऑप्शन में सेम वर्ब के फॉर्म दिखाई दे रहे हैं तो हमने आपको क्या बताया, वहां पे आपको चेक करने की जरूरत है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट। यहाँ पे देखिए ये बिल गेट्स के क्या थे, सब्जेक्ट। यहाँ पे देखिए पैसे में भी बिल गेट्स क्या बना दिया, सब्जेक्ट, तो ये हो गया गलत। हमारा आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आप देख पा रहे हैं किस तरीके से एकदम आसान तरीके से एकदम मजे में हम लोग क्वेश्चन के साथ खेलना यहाँ पे सीख रहे हैं, क्वेश्चन के साथ हम लोग खेल रहे हैं। तो एक ये क्वेश्चन आइए हम लोग यहाँ पे बनाए, थोड़ा सा बड़ा सा दिख रहा है, बनाने में मजा भी आएगा। आइए हम लोग थोड़ा सा मजा लेते हैं क्वेश्चन का। यहाँ पे देखें हैज है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, हैज है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात ये प्रेजेंट परफेक्ट में है। ये क्या है हमारा सब्जेक्ट, ये क्या है मेन वर्ब, ये क्या है हमारा object. The names of all successful candidates, ये पूरा का पूरा है हमारा ऑब्जेक्ट। ठीक है, अब देखिए ये कैंडिडेट्स हैं, ये कैसा है कैंडिडेट्स, और यहाँ पे देखिए प्रेपोजिशन के पहले नेम्स, इसमें क्या लगा हुआ है, एस एस लगा हुआ है, अर्थात ये कैसा है प्लूरल है। तो हमें पैसिव में क्या चाहिए भाई, पैसिव में हमें चाहिए have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म। आइए जरा ऑप्शन हम लोग चेक करें, आइए ऑप्शन को चेक करें। Have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। Have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पे अवेलेबल है तो मे भी आंसर हो सकता है। ये देखिए है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, नहीं है तो कैंसिल। एक ही ऑप्शन है जिसमें है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है, तो ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, अब देखिए इसमें हमने कुछ भी चेक भी नहीं किया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में देखिए हम लोग क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए हैज कट, हैज कट। ठीक है, तो मेन वर्ब हमारा क्या है, मेन वर्ब है ये हमारा कट। ठीक है, अब ये क्या हो गया, ये पूरा का पूरा हो गया हमारा सब्जेक्ट, ये पूरा हो गया हमारा सब्जेक्ट, और ये पूरा का पूरा क्या हो गया, ये पूरा का पूरा हो गया हमारा object. The throat of scooterist, the throat of scooterist. अब देखिए हमने आपको पहले से सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट में पढ़ा रखा है कि यदि कोई भी प्रेपोजिशन हो, कोई भी प्रीपोजिशन हो, प्रीपोजिशन के पहले यहाँ पे कोई नाउन आए और इसके बाद में भी यहाँ पे कोई नाउन आए, तो यहाँ जो वर्ब यूज करेंगे ये वर्ब किसके अकॉर्डिंग होता है, इस पहले वाले नाउन के अकॉर्डिंग होता है। तो पहला वाला नाउन प्लूरल होगा तो वर्ब लेगा प्लूरल, पहला वाला नाउन ये सिंगुलर होगा तो ये वर्ब रहेगा सिंगुलर। बात समझ में आ रही है। इस दूसरे वाले नाउन से इस वर्ब को कोई मतलब नहीं होता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग फटाफट और इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढना हम लोग शुरू करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, थ्रोट कैसा है, सिंगुलर है, तो जब पैसे बनाएंगे तो पैसे में वर्ब इसके साथ कैसा यूज करेंगे, हैज ही यूज करेंगे। तो हैज कट का पैसिव हम लोग क्या बनाएंगे, हैज बिन कट बनाएंगे, हैज बिन कट बनाएंगे। आइए सबसे पहले ऑप्शन ढूंढना शुरू करते हैं। तो चलते हैं ऑप्शन में, ये देखिए हैज बिन कट मिल रहा है यहाँ पे, और सेकंड वाले में हैज कट, यहाँ पे हैज बिन कट नहीं मिला, यहाँ पे हैज बिन कट मिल गया, यहाँ पे हैज बिन कट नहीं मिला, तो ये चार में दो ऑप्शन कैंसिल हो गए। अब आइए इसमें हम लोग सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को ढूंढना शुरू करें। चूंकि दो ऑप्शन में वर्ब के फॉर्म सेम है तो इसमें हमारा ऑब्जेक्ट क्या था, द थ्रोट ऑफ स्कूटरिस्ट। अब जरा यहाँ पे देखिए दोनों में से द थ्रोट ऑफ स्कूटरिस्ट, यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट था एक्टिव का यहाँ पे पैसिव में सब्जेक्ट बन गया, यानी कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आपस में यहाँ पे इंटरचेंज हो रहा है। यहाँ पे सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आपस में चेंज नहीं हो रहा है, तो जिसमें चेंज नहीं हो रहा है वो हमारा आंसर नहीं हो सकता, अर्थात आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। बात समझ में आ गई। चलिए तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन को देखते हैं। ये भी थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा है हम लोग को, ये छोटा है इसको हम लोग स्किप करेंगे, ये भी छोटा है ये भी स्किप करेंगे, ये बड़ा है इसको हम लोग बनाने का प्रयास करेंगे। तो आइए सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं। यहाँ देखिए फिर से ये क्या है, हैज शॉर्ट, हैज शॉर्ट। तो इस क्वेश्चन में जरा देखिए ये हमारा मेन वर्ब है, ठीक है, ये हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल है, तो इससे हमें पैसे में कोई मतलब नहीं होता। सिंपली देखिए ऑब्जेक्ट को, an educational video, an educational video ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, और वीडियो में सी एस नहीं लगा है, अर्थात ऑब्जेक्ट है सिंगुलर, तो पैसिव जब इसका बनाएंगे तो इसी के अकॉर्डिंग वर्ब होगा, ये है सिंगुलर तो वर्ब लेगा सिंगुलर, अर्थात पैसिव हमारा क्या बनेगा, has been shot, has been shot.
आइए वर्ब के फॉर्म को हम लोग यहाँ पे ढूंढना शुरू करते हैं। इस पहले वाले में देखिए क्या हैज़ बिन शॉर्ट है, नहीं है, नहीं है, तो ये क्या हो गया, कैंसिल। सेकंड वाले में चले हैज़ बिन शॉर्ट है क्या, ये देखिए हैड बिन आ गया, हमें चाहिए था हैज़ बिन, ये भी कैंसिल। थर्ड वाले में चले हैज़ बिन शॉर्ट, ये मिला हैज़ बिन शॉर्ट। और चौथे वाले में देखिए हैज़ बिन शॉर्ट नहीं है तो ये भी कैंसिल। एक ही ऑप्शन में हैज़ बिन शॉर्ट का यूज़ किया गया है, तो सिंपल सी बात यही हो गया हमारा आंसर। देखिए इतना बड़ा सा सेंटेंस आपको दिख रहा था, या इसी तरीके के एग्जाम में बड़े-बड़े जब क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ते हैं तो आप थोड़ा सा नर्वस हो जाते हैं। तो नर्वस होने की ज़रूरत नहीं, आप इससे खेलना सीखिए। ये छोटे-छोटे क्वेश्चन तो आप बना ही लेंगे। आइए इस बड़े से क्वेश्चन को हम लोग फिर से बनाना शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें कैसे हम लोग बना सकते हैं। तो आइए यहाँ पे हम लोग बनाना शुरू करें। देखिए हमारा मेन वर्ब क्या है, तो मेन वर्ब है हमारा लॉन्च, हैज़ लॉन्च्ड, ठीक है। अब ये क्या हो गया, ये पूरा का पूरा हो गया हमारा सब्जेक्ट, तो इससे हमें कोई मतलब नहीं है। आप सिंपली चेक कीजिए ऑब्जेक्ट को, a new helpline for a student. ये देखिए फॉर क्या है, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के पहले क्या है, हेल्पलाइन, और यहाँ पे लगा हुआ ए, अर्थात हेल्पलाइन कैसा है, सिंगुलर है। तो जब इसका हम पैसिव बनाएंगे तो पैसिव में क्या यूज करेंगे, हैज़ बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात हैज़ बिन लॉन्च्ड। आइए जरा ऑप्शन में हम लोग चेक करना शुरू करें और ऑप्शन में हम लोग चेक करें कहाँ पे है हैज़ बिन लॉन्च्ड। यहाँ पे देखिए हैज़ बिन लॉन्च्ड है, नहीं है, कैंसिल। हैज़ बिन लॉन्च्ड है, नहीं है, कैंसिल। हैज़ बिन लॉन्च्ड है, नहीं है, कैंसिल। हैज़ बिन लॉन्च्ड है, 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 तो ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है। अब आप देख पा रहे हैं कितने आसान तरीके से हम लोग इन सारे क्वेश्चंस के साथ खेल रहे हैं। एकदम वैसे ही खेल रहे हैं जैसे आप बचपन में कभी क्रिकेट खेला करते थे अपने घर के पास वाले ग्राउंड में, ठीक है, या घर में खेला करते थे। आज भी बच्चे खेलते हैं जो छोटे हैं। अब आप थोड़े से बड़े हो गए, आप उतने मज़े के साथ नहीं खेल सकते, आपको बड़े-बड़े फील्ड में जाने की ज़रूरत होती है। यहाँ पे ये देखिए ये क्वेश्चन क्या बन गया, तो ये बन गया इंटेरोगेटिव। ये क्या बन गया, इंटेरोगेटिव। आपको इंटेरोगेटिव से भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि आप सिंपली देखिए सब जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में क्या लगा हुआ है, तो क्वेश्चन में लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, यहाँ भी question mark, question mark, question mark, question mark, तो सेंटेंस इंटरोगेटिव होना चाहिए। यहाँ भी देखिए क्या लगा हुआ है, हैज़ हैव, हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, मेन वर्ब क्या है, ये है, ये हमारा सब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब ये देखिए पेपर्स कैसा है, एस लगा हुआ है, अर्थात पेपर्स कैसा है, प्लूरल है, प्लूरल है तो इसका जब एक्टिव से पैसिव बनाएंगे तो हम वहाँ पे वर्ब क्या यूज़ करेंगे, वहाँ पे वर्ब यूज़ करेंगे हैव। तो अब हमें पैसिव के ऑप्शन में क्या चाहिए, पैसिव के ऑप्शन में चाहिए have been submitted, have been submitted. आइए ऑप्शन में ढूंढना शुरू करें। पहले में देखिए हैड कैंसिल, ये देखिए हैज़ कैंसिल, हमें क्या चाहिए हैव मिला। अब आगे इसके क्या चाहिए, बिन, बिन मिला। और वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये देखिए वर्ब का थर्ड फॉर्म ऑलरेडी यहाँ पे गिवन होता है, किसी भी परफेक्ट में वर्ब का थर्ड फॉर्म ही गिवन होता है, तो हमें चाहिए था सबमिटेड, तो ऑप्शन नंबर थ्री में सबमिटेड है, ये हो गया हमारा आंसर। इसमें वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है तो ये कैंसिल हो गया। बात समझ में आ गई? आप देख पा रहे हैं किस तरीके से हम लोग बिना कोई दिमाग लगाए एक्टिव से पैसिव का गेम खेल रहे हैं। तो इसी तरीके से हम आपसे चाहते हैं कि आप भी जब अपने एग्ज़ाम में अपीयर हों तो इसी प्रकार से आप उसके साथ गेम खेल के अपने आप को विन करवा के वहाँ से बाहर आइए। ठीक है, चलिए ये भी देखिए आपके CHSL 2020 में पूछा गया पूछा गया, इसलिए आइए इसको जरा हम लोग बनाते चलें ताकि आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बूस्टअप हो जाए। और आज के बाद आपको कहीं भी वॉइस का कोई भी क्वेश्चन दिखाई दे तो हम जहाँ तक आपको पढ़ा चुके हैं, जहाँ तक पढ़ा चुके रहेंगे वहाँ तक का कोई भी क्वेश्चन यदि आपको दिखाई पड़े तो आप उसको अनजाने में भी गलती नहीं होना चाहिए, आपसे कोई भी अनजाने में भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। इतने कॉन्फिडेंस के साथ आप क्वेश्चन को बना कर आइए। ठीक है, चलिए तो आइए यहाँ पे हम लोग चलते हैं आगे, क्वेश्चन को बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए हैज़ प्लस पुट, ये है हमारा मेन वर्ब, पुट क्या है मेन वर्ब, ये है हमारा सब्जेक्ट। यहाँ पे आ जाइए फ्रेश फ्लावर्स, फ्रेश फ्लावर्स ये कैसा है, ये हमारा ऑब्जेक्ट, और फ्लावर के लास्ट में सी एस लगा हुआ है, मतलब ये है प्लूरल। तो जब इसका पैसिव बनाएंगे तो पैसिव में यूज करेंगे have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म, अर्थात पैसिव में हमें चाहिए have plus been plus put, have been put चाहिए। आइए ऑप्शन को ढूंढना शुरू करें हम लोग। ऑप्शन में देखिए क्या कहीं पे भी have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म है। आइए देखें have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म नहीं है, हैव बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, हैव बिन वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, हैव बिन वर्ब का थर्ड फॉर्म ये है, मिल गया, आंसर हो गया। क्लियर? कितना आसान है, कितना मजा आ रहा है। अब आप में से ऐसे बच्चे जिनकी इंग्लिश वीक है, या आप में से ऐसे बच्चे जिनको लगता है कि मेरी इंग्लिश वीक है, हम क्वेश्चन को हिंदी में ट्रांसलेट करके बनाते हैं, स्टेप वाइज स्टेप बनाते हैं, ऐसे सारे बच्चे अब यहाँ पे इस तरीके के अप्रोच से, इस तरीके के अप्रोच से क्वेश्चन को सॉल्व करके खुश हो रहे होंगे, होना चाहिए भी। और हम चाहेंगे कि हम जो आपको यहाँ पे सिखाते हैं इस तरीके का क्वेश्चन का प्रैक्टिस आप ज़रूर करें। तो ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करें, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस गेन करेगा, और जितना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस गेन करेगा उतने ही मज़े के साथ आप एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, और एग्जाम में या कहीं भी आप वॉइस के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चन को जब भी कभी आप सॉल्व करेंगे तो आपको उतना ही ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, तो आइए, ज़िंदगी मज़ा लेने और देने का ही नाम है, तो मज़ा लीजिए और मज़ा दीजिए। यहाँ पे भी देखिए इसी तरीके से आप बना सकते हैं हैज़ वॉन। अब आप यहाँ पे देखिए एकदम अब शॉर्ट में खेलना शुरू करते हैं हम लोग, हैज़ वॉन। ठीक है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है ऑलरेडी। न्यूमेरस बॉक्सिंग चैंपियंस, ये क्या है प्लूरल, तो हमें क्या चाहिए have been plus won, have been won चाहिए। ठीक है, आइए जरा ऑप्शन में देख लें, हैव बिन वॉन, ये देखिए मिला have been won, have been won नहीं है, हैव बिन वॉन नहीं है, हैव बिन वॉन नहीं है, कैंसिल, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी। कितना आसान।
आपको यदि मेरी बातों पे भरोसा नहीं हो, आपको यदि लगे कि अजीत सर जो है ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन नहीं सॉल्व करवा रहे हैं, कहीं से लाए होंगे, छानबीन करके चुनबिन के लाए होंगे कहीं से आसान आसान क्वेश्चन, और उन आसान क्वेश्चन को हम लोगों को लगवा के हम लोगों से या हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो प्लीज़ आप ऐसी चीज़ों को मान लीजिए। हम कहते हैं कि प्लीज़ ऐसी चीज़ों को मान लीजिए और आप हमारे बात पे एक परसेंट भी भरोसा मत कीजिए। आपके पास मार्केट में जहाँ कहीं भी रहते हैं वहाँ जो कोई भी मार्केट है उस मार्केट में आपको SSC के प्रीवियस ईयर सॉल्व पेपर मिलते हैं। तो प्रीवियस ईयर पेपर जो आपको मिलते हैं उस प्रीवियस ईयर पेपर को उठा लीजिए और प्रीवियस ईयर पेपर को उठा के आप देख लीजिएगा। यदि आप ठीक ठाक नेट चला लेते हैं तो आप ऑनलाइन भी ऐसे सारे प्रीवियस ईयर पेपर को देख सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। वहाँ पे भी जाके आप चेक कर लीजिए कि क्या हम जो बता रहे हैं वो सही है या नहीं है। तो देखिए यहाँ तक हम लोग जो क्वेश्चन बना रहे थे इस पैटर्न के क्वेश्चन में आपको इंस्ट्रक्शन गिवन होता है, change the voice of following questions. अब यहाँ देखिए, यहाँ आपको ये जो सेंटेंस दिखाई दे रहा है ये कॉमन एरर का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है? तो ये कॉमन एरर का क्वेश्चन है। इसी प्रकार से जैसा कि हमने आपको पिछले क्लास में, आज के क्लास में भी हमने आपको बताया कि इससे क्वेश्चन न सिर्फ आपके वॉइस में ही पूछे जाते हैं, वॉइस और नरेशन से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं केवल इसको चेंज करने के लिए ही नहीं पूछे जाते, बल्कि इससे क्वेश्चन आपके कॉमन एरर में भी दिखता है, आपके फिल इन द ब्लैंक्स में भी दिखता है, आपके क्लोज टेस्ट में भी दिखता है और आपके सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी दिखाई पड़ता है। ठीक है, तो आइए <clears throat> इस क्वेश्चन में हम लोग इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे जरा सेंटेंस को पढ़िए, यहाँ पे ध्यान से देखिए। यहाँ पे क्या, सबसे पहले इसके ऑप्शन को ही देख लें। आई थिंक एक पार्ट यहाँ वाला, समवन हैज़ बीन पिक्ड, ठीक है, ये वाला पार्ट, फिर अगला पार्ट, फिर अगला पार्ट। मतलब इसमें आपको बताना है कि इस गिवन सेंटेंस का, ये जो सेंटेंस गिवन है आई थिंक से लेकर द मेट्रो तक, इस गिवन सेंटेंस का वो कौन सा पार्ट है जिसमें ग्रामेटिकल एरर है। अब देखिए यहीं पे इसी प्रकार के क्वेश्चन में हम लोगों को गलती होता हुआ दिखाई पड़ता है। हम में से कई सारे लोग यहाँ पे जाके गलती कर बैठते हैं। अब गलती आप कैसे करते हैं ये भी हम आपको सिखाते चले। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में ये बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में कई बातें हम लोगों को सीखने को मिल रही है। हमने आपको टेंस में बताया था कि ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है वाइल, तो हमने आपको बताया था कि वाइल के बाद जो भी सेंटेंस यूज़ करते हैं या वर्ब यूज़ करते हैं हम लोग, तो उस सेंटेंस का या उसमें जो वर्ब यूज़ किया गया होता है उसको हम लोग रखते हैं I N G form में। और वहाँ पे टेंस में जब हम आपको पास्ट सॉरी प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था कि ये जो वाइल वाला कॉन्सेप्ट है, वाइल का कॉन्सेप्ट ज़्यादातर पास्ट कंटिन्यूअस के साथ यूज़ किया हुआ आपके SSC exam में दिखाई पड़ता है। यहाँ पे देखिए वॉज ट्रेवलिंग, ये बिल्कुल सही है, इस पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है। इन द मेट्रो इस पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है। आई के साथ थिंक, आई कैसा है प्लूरल, और ये क्या है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, ये भी है प्लूरल, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है। समवन देखिए वन या बॉडी लगा हुआ है, तो इसके बारे में हमने आपको प्रोनाउन में पढ़ाया था कि यदि किसी वर्ड के लास्ट में वन या बॉडी या थिंग लगा हुआ हो तो वो होता है सिंगुलर, वर्ब लेता है सिंगुलर, तो ये है सिंगुलर, इसके साथ हैज लगा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट है, ठीक है। अब देखिए ये सेंटेंस एक्टिव में रहेगा या पैसिव में रहेगा, ये हम लोगों को कैसे पता होगा। बोर्ड को थोड़ा क्लीन करते हैं फिर आपको हम समझाते हैं। ये समझने वाली चीज़ है, बहुत कंफ्यूजन होता है ऐसे क्वेश्चंस में, तो आप इसको थोड़ा ठीक से समझिए। हम लोग कैसे डिसाइड करेंगे कि सेंटेंस को एक्टिव में रखना है या पैसिव में रखना है। सबसे पहले सेंटेंस का टेंस हम लोग चेक करें, तो हैज़ हैव है, हैज़ हैव के साथ देखिए ये क्या है, तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बिन, बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, तो हमने क्या बताया था, बी हो, बिन हो या बिंग हो, बी हो, बिन हो या बिंग हो, इनके साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो ये कहाँ होता है, तो ये होता है पैसिव में, न कि एक्टिव में। तो सबसे पहले ये चला गया पैसिव में। अब has have plus been plus verb का थर्ड फॉर्म हम लोग कहाँ यूज करते हैं, तो प्रेजेंट परफेक्ट के पैसिव फॉर्मेट में यूज करते हैं। तो मतलब ये डिसाइड हो गया कि ये प्रेजेंट परफेक्ट में है, इसका टेंस कहाँ है, प्रेजेंट परफेक्ट में, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये पिक, इसका मेन वर्ब क्या है, यही हमने आपको पहले क्लास में बताया था, आज भी हमने आपको रिपीट किया और सारे के सारे क्वेश्चन में हम यही आपको रिपीट कर रहे हैं। कैसे डिसाइड होगा कि जो गिवन सेंटेंस है उसको हम एक्टिव में रखें या पैसिव में रखें। सबसे पहले पिक, पिक का मतलब क्या होता है, चुनना होता है, ठीक है। अब पिक माई पॉकेट, तो पिक पॉकेट होता है पॉकेट मारी करना, ठीक है। Someone has been picked my pocket, मतलब किसी ने मेरा पॉकेट मार लिया है, ठीक है। कभी-कभी आप में से भी कई बच्चों के साथ ऐसा हुआ होगा, कभी आपके पॉकेट भी मारी गई होगी। अब ज़रा देखिए, तो ये पिक्ड, पिक पॉकेट, पॉकेट मारने का काम समवन मतलब ये जो यहाँ पे सब्जेक्ट है इसके द्वारा किया गया, ठीक है। अब इसके द्वारा किया गया तो किसी भी सेंटेंस का जो सब्जेक्ट होता है वो यदि उस काम को खुद से कर रहा है, ठीक है, तो सेंटेंस को रखते हैं एक्टिव में। और यदि कोई भी काम उस मेन वर्ब के सब्जेक्ट के द्वारा खुद से नहीं किया जा रहा है तो हम लोग उसी को रखते हैं पैसिव में, ठीक है। तो ये जो पॉकेट है इसको मारने का काम कौन किया, इसने किया, ठीक है। ये जो है इसी ने पॉकेट मारा, ठीक है, न कि पॉकेट ने इसको मार दिया। बात समझ में आ रही है। तो सेंटेंस कहाँ जाना चाहिए, एक्टिव में जाना चाहिए। और गिवन कहाँ पे है, ये गिवन है पैसिव में। तो ये वाला जो पार्ट है हैज़ बीन पिक्ड, इसमें ग्रामेटिकल एरर है। आप इस पार्ट को देखिए, ये कौन से ऑप्शन में गिवन है, तो हैज़ बीन पिक्ड आप देखिए ये यहाँ पे गिवन है, यहाँ पे गिवन है, तो ये हो गया मेरा आंसर। बात समझ में आई। तो इस तरीके से आप किसी भी गिवन क्वेश्चन के आंसर को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, चाहे वो कहीं भी गिवन हो, चाहे वो कहीं भी गिवन हो, चाहे वो कहाँ पे गिवन हो, चाहे वो एक्टिव में गिवन हो, चाहे वो पैसिव में गिवन हो, चाहे वो सेंटेंस इंप्रूवमेंट में पूछा हो, फीलर में पूछा हो, कॉमन एरर में पूछा हो, या आपको एक्टिव पैसिव चेंज करने के लिए दिया गया हो, या आपके क्लोज टेस्ट में दिया गया हो, आप वहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं कि कब हमें एक्टिव का यूज़ करना है, कब हमें पैसिव का यूज़ करना है। बात समझ में आई? चलिए अब यहाँ से चलते हैं आगे और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखें क्या कुछ और इस पैटर्न के क्वेश्चन गिवन है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी अलग-अलग ऑप्शंस में इस ऊपर वाले गिवन सेंटेंस के अलग-अलग पार्ट को लिखा गया है। आइए यहाँ पे फिर हम लोग चेक करें कि हम लोग कैसे डिसाइड करेंगे कि कब इसको एक्टिव में रखना है, कब इसको पैसिव में रखना है। ठीक है, यहाँ पे जरा देखिए, has been warning, has been warning. तो सबसे पहले देखिए कि ये जो हैज़ है, हैव है या हैज़ हैव का कोई भी फॉर्म होता है, हैज़ हैव का कोई भी फॉर्म होता है, अर्थात हैव हो, अर्थात हैव हो, हैड हो, हैड हो, हैविंग हो, ठीक है, ये हम आपको पहले से बता चुके हैं कि हैव फैमिली का या हैव का पांचों में से कोई भी फॉर्म हो, इसके साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो इसके साथ हम लोग यूज करते हैं वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या यूज करते हैं? वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। और फिर इसके बाद हमने आपको पढ़ाया कि जब हम लोग एक्टिव का पैसिव बनाते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट में एक्टिव का पैसिव बनाते हैं, तो वहाँ पे हम लोग यूज करते हैं हैज़ है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को, हैज़ है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को, हैज़ है प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को यूज करते हैं। तो आइए यहाँ पे हम लोग देखें, आपको इस क्वेश्चन में क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैज़ है प्लस बिन प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ये कहाँ यूज करते हैं, तो ये हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट परफेक्ट के पैसिव में। तो ये सेंटेंस दिखाई दे रहा है पैसिव में। अब सबसे पहले एक्टिव होगा या पैसिव, ये कैसे डिसाइड होगा, इसके लिए चलिए मेन वर्ब को पकड़िए। ये देखिए वार्निंग, ये क्या दिया हुआ है, वार्निंग, तो एक्टिव होगा या passive. People has been warning in advance. और आप एक और बात याद रखिए, ये जो वर्ब बी का कोई भी फॉर्म हो, बी हो, बिंग हो, बिन हो, ठीक है, तो बी हो या बिन हो या बिंग हो, ठीक है, इसके साथ हम लोग वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, कहाँ पे, पैसिव में, ठीक है। <clears throat> तो देखिए इसी का ये यहाँ पे आपको फॉर्म दिखाई दे रहा है। अब हम आपको दोनों ही तरीके से बता रहे हैं, ये एक फॉर्म हो गया। दूसरी बात आप समझिए, ये जो मेन वर्ब है, वार्निंग देने का काम कौन कर रहा है बताइए, ये पीपल कर रहा है कि कोई और कर रहा है। In advance about the coming economic crisis, about the coming economic crisis, मतलब किसी अथॉरिटी के द्वारा, किसी अथॉरिटी के द्वारा या लोगों के द्वारा या किसी अथॉरिटी के द्वारा। जैसे अभी आप याद कीजिए कोरोना आया था तो गवर्नमेंट के बार बार इंस्ट्रक्शन आते थे कि घर से बाहर नहीं निकलना है, सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना है, ठीक है। तो <clears throat> अब ये पीपल को वार्निंग दी गई, तो पीपल को वार्निंग देने का काम पीपल ने किया कि पीपल को कोई वार्निंग देगा, ठीक है। तो वार्निंग देने का काम कौन करता है, कोई अथॉरिटी करती है, बात समझ में आया, कोई एडमिन वाला पार्ट करता है। तो मतलब ये काम किसी दूसरे के द्वारा किया गया है, इस पीपल के द्वारा काम नहीं किया गया। इस पीपल के द्वारा काम नहीं किया गया मतलब ये सेंटेंस रहेगा पैसिव में।
और जब पैसिव में रहेगा तो पैसिव का मतलब ही होता है वर्ब का थर्ड फॉर्म। पैसिव का मीनिंग क्या होता है? वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ वार्निंग की जगह हम लोगों को क्या यूज़ करना चाहिए? वार्निंग की जगह यूज़ करना चाहिए वार्निंग का थर्ड फॉर्म, अर्थात वार्निंग का थर्ड फॉर्म क्या होगा? वार्न्ड होगा। अब आप जरा ऑप्शन में चलिए, ऑप्शन में देखिए कि कहाँ पे गलती है। तो वार्निंग वाला पार्ट कहाँ पे लिखा हुआ है? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में। तो हमारा आंसर क्या बनेगा? Option number A. अब यदि यही क्वेश्चन अंडरलाइन करके इस तरीके से आप ध्यान दीजिए, अंडरलाइन करके यदि ये इस तरीके से यहाँ पे गिवन होता तो हमारा आंसर जो होता वो वार्न्ड होता। हम लोग उस ऑप्शन को ढूंढते जिसमें वार्न में ईडी लगा होता, यानी करेक्ट आंसर हम उसको मानते जिसमें लिखा होता है has been warned, has been warned. ठीक है, क्लियर। चलिए, अच्छा लगा होगा आपको, ये आप में से बहुत सारे लोगों को ऐसा हम आशा करते हैं। अब इन सारे छोटे-छोटे क्वेश्चन को हम छोड़ देते हैं, ये सब छोटे-छोटे क्वेश्चन है जिसको हमें से कोई भी बना सकता है। आइए, ये थोड़ा सा बड़ा सा क्वेश्चन है, इसको बनाने का हम लोग यहाँ पे प्रयास करते हैं। फिर देखिए ये है प्लस ये क्या है, वर्ब का थर्ड फॉर्म है। ठीक है, ये हमारा सब्जेक्ट, ये हमारा मेन वर्ब। ठीक है, ये क्या हो गया, द कलर, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। अब कलर कैसा है, सिंगुलर। ठीक है, अब आ जाइए हम लोग इसमें क्या चेक करेंगे। कलर है सिंगुलर तो हमारा वर्ब कैसा होगा, पैसिव का हैज़ होगा। तो पैसिव का हमारा वर्ब क्या बनेगा, has been chosen, has been chosen. आइए चेक करें कहाँ पे लिखा हुआ है हैज़ बीन चूजन। यहाँ देखिए हैज़ बीन चूजन है क्या, नहीं है। हैज़ बीन चूजन है, नहीं है। हैज़ बीन चूजन है, हाँ है। हैज़ बीन चूजन है, नहीं है। एक ही सेंटेंस में हैज़ बीन चूजन है, ये हो गया हमारा आंसर। बात समझ में आ रही है? तो आप देख पा रहे हैं कितने आसान तरीके से हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन के साथ खेलना <clears throat> सीख गए। अब यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन को जरा हम लोग देखें। यही तो मज़ा है इस तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन या मॉडल क्वेश्चन को बनाने का, जिसमें आप सीखते हैं कि यदि एक्टिव हो तो पैसिव। और जनरली होता भी यही है कि हम लोग जहाँ कहीं भी पढ़ते हैं या जहाँ कहीं भी हम लोगों को एक्टिव से पैसिव बनाना सिखाया गया, वहाँ पे मैक्सिमम टाइम या ज़्यादातर लोग यही काम करते हैं, एक्टिव से पैसिव बनाना आपको सिखाते हैं। लेकिन क्या वॉइस से और किसी पैटर्न के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसकी चर्चा शायद ही कोई करता हो। ठीक है, और दूसरे पैटर्न के अलावा यदि पैसिव में हो तो पैसिव को एक्टिव में कैसे बनाए, इसकी प्रैक्टिस भी हम में से शायद ही कुछ लोग करते कराते हैं। तो आइए हम लोग अपने आप को थोड़ा सा इम्प्रूव करें, अपने आप में थोड़ा सा करेक्शन करें, सारे फॉर्मेट पे खेलना हम लोग सीखें। अब यहाँ देखिए हमने आपको पहले से क्या बता रखा है, ये क्या है, ये हमारा मेन वर्ब। ठीक है, अब ये देखिए हैज़ है plus sorry has plus been plus verb का थर्ड फॉर्म आपको दिखाई दे रहा है, तो मे भी ये हो सकता है कि पैसिव में हो। ठीक है, अब ये देखिए <clears throat> ये हो गया, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, द मैनेजर्स बैंक अकाउंट। ठीक है, मैनेजर का जो बैंक अकाउंट था वो हैज़ बीन हैक्ड, मतलब जो बैंक मैनेजर का जो अकाउंट था उसको किसी के द्वारा हैक कर लिया गया, उसको किसी के द्वारा हैक कर लिया गया। अब देखिए, अब आप जब इसका पैसिव बनाते हैं या एक्टिव बनाते हैं तो हमने अभी थोड़ी देर पहले आज ही के क्लास में आपको बताया ठीक है, कि यदि किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट वी लिखा हुआ हो या दे लिखा हुआ हो एक्टिव में, यदि किसी भी सेंटेंस का एक्टिव में सब्जेक्ट उसका वी या दे लिखा गया हो तो आप इसको पैसिव में लिख भी सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं। पैसिव में आप इसका यूज कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, ठीक है। और सिमिलरली इसी तरीके से यदि किसी भी एक्टिव <clears throat> वर्ब का, यदि किसी भी एक्टिव वर्ब का सब्जेक्ट कोई ऐसा वर्ड लिखा गया हो जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो, जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो, जैसे someone, somebody, no one, nobody वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यदि एक्टिव वर्ब का सब्जेक्ट कोई ऐसा वर्ड हो जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो तो आप पैसिव में उसको लिखने से अवॉइड करेंगे, बचेंगे। लेकिन यदि जितने भी ऑप्शंस हों, चारों के चारों ऑप्शंस में वो वन या बॉडी वाला वर्ड लिखा हुआ हो तो आपको उसको यूज़ करना है। मान लीजिए कोई दो ऑप्शन है, दोनों ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है और किसी एक में वन या बॉडी वाला वर्ड नहीं लगा हुआ है, किसी दूसरे में वन या बॉडी वाला वर्ड लगा हुआ है, तो हम उसको प्रेफर करेंगे जिसमें वन या बॉडी वाला वर्ड लिखा हुआ नहीं है। बात समझ में आ गई। तो जो मैनेजर है उसका जो अकाउंट है, तो मैनेजर के अकाउंट को किसी ने हैक कर लिया होगा, ठीक है। तो इसके सब्जेक्ट के रूप में क्या-क्या यूज हो सकता है? सब्जेक्ट के रूप में कोई भी ऐसा वर्ड यूज हो सकता है जिसके आखिर में वन या बॉडी लगा हुआ हो, या वी हो सकता है या दे हो सकता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। चलिए अब आते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले ये देखिए हैज़ बीन हैक्ड है, यानी कि ये परफेक्ट का पैसिव है। अब परफेक्ट का पैसिव है तो इसके एक्टिव में हम क्या यूज करेंगे? हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आइए चेक करें, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ दिखाई दे रहा है, हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है। यहाँ पे देखिए हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म नहीं है, यहाँ देखिए हैज़ है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है दे, यहाँ पे लिखा हुआ है दे, यहाँ पे लिखा हुआ है समवन। अब ये दोनों ही ऑप्शन सही है अपने अपने जगह पे। दे के अकॉर्डिंग हम लोग हैव का यूज़ करते हैं तो ये हो सकता है, समवन के अकॉर्डिंग इसको सिंगुलर मानते हैं इसलिए इसके साथ यूज़ करते हैं हैज़। दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखिए इसमें हम लोग किसको प्रेफर करेंगे, तो मान लीजिए हमारा आपका या किसी का अकाउंट यदि हैक होता है, ठीक है, या किसी भी अकाउंट, किसी भी व्यक्ति के अकाउंट से इलीगल कोई फ्रॉड ट्रांजैक्शन होता है, तो उसको किसने किया ये हम लोग आसानी से नहीं कह सकते। ये आफ्टर इन्वेस्टिगेशन पता चलता है कि किसने हैक किया, कैसे हैक किया, ये बाद में चीज़ें हम लोगों को पता चलती है। किसी अननोन पर्सन के द्वारा ऐसा होता है, ठीक है, आमतौर पे ये किसी अननोन पर्सन के द्वारा होता है। तो अननोन पर्सन के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, इनडिफिनिट प्रोनाउन का यूज़ करते हैं जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो, जिसके लास्ट में वन या बॉडी लगा हुआ हो। बात समझ में आई। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर हम लोग करेंगे समवन वाला, ना कि दे वाला, क्योंकि वी या दे का यूज़ हम लोग क्या करते हैं, डिफिनिट को एक्सप्रेस करने के लिए डिफिनिट के सेंस में यूज़ करते हैं। जैसे दे मतलब वे लोग, ठीक है, या हम लोग यहाँ पे यूज़ करें दे मतलब वे लोग, वी मतलब हम लोग, तो हम लोग खुद ही अपने बैंक मैनेजर का अकाउंट थोड़ी हैक करेंगे, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो नोन नहीं अननोन लोग इस तरीके का काम करते हैं, तो अननोन के लिए एक ही वर्ड यूज़ करेंगे हम लोग, ऐसा वाला जिसके लास्ट में वन ईयर बॉडी लगा हुआ हो। क्लियर। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ एक और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्वेश्चन क्या दिखाई दे रहा है, हैव ओवरकास्ट। अब देखिए ओवरकास्ट, कास्ट जो है इसका भी थर्ड फॉर्म ऐसा ही होता है, कास्ट का कास्टेड नहीं होता है। तो ये अच्छी बात होती है कि किसी भी परफेक्ट का, किसी भी परफेक्ट का, किसी भी परफेक्ट का यदि आप एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो वर्ब के थर्ड फॉर्म के लिए आपको सोचना नहीं होता है, जो लिखा होता है एक्टिव में वही पैसिव में लिख देना होता है, ठीक है। अब देखिए ये हमारा सब्जेक्ट है, सीधा ऑब्जेक्ट को पकड़िए, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, इसका ये स्काई कैसा है भाई, सिंगुलर, ठीक है। अब ये सिंगुलर है तो हमें पैसिव में क्या चाहिए, पैसिव में हमें चाहिए has plus been plus overcast, has been overcast. आइए जरा ऑप्शन में चेक करें, हैज़ बीन ओवरकास्ट है क्या नहीं है, हैज़ बीन ओवरकास्ट है क्या नहीं है, हैज़ बीन ओवरकास्ट है, यहाँ पे है, यहाँ पे देखिए हैज़ बीन ओवरकास्ट है क्या नहीं है, तो एक ही ऑप्शन है, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। तो हम आशा करते हैं कि ये जो प्रेजेंट इंडेफिनिट से लेके प्रेजेंट परफेक्ट तक का सफ़र था, जिसमें हम लोगों ने वॉइस को चेंज करना सीखा, एक्टिव को पैसिव में, पैसिव को एक्टिव में, कॉमन एरर के क्वेश्चन को भी हम लोगों ने सॉल्व करना सीखा। आशा करते हैं कि यहाँ तक का आज का हमारा ये जो क्लास है या अब तक का वॉइस का जो पार्ट वन और पार्ट टू है, ये सब आप सभी विद्यार्थियों के लिए, ऐसे जितने भी स्टूडेंट जो हमारे वीडियो को देख रहे होंगे उन सबों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा, काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा। और आगे भी इसी तरीके से हम आपको एकदम फंडामेंटल तरीके से, एकदम आसान तरीके से एक्टिव को पैसिव में चेंज करना, पैसिव को एक्टिव में चेंज करना, चाहे वो किसी भी फॉर्मेट में पूछा गया हो, सबको हम लोग यहाँ पे लगाते हुए आगे बढ़ेंगे। तो इसके बाद हम लोग मिलेंगे अगले क्लास में। आज के क्लास को हम अब यहीं पे स्टॉप करते हैं, विराम देते हैं, ठीक है। तो फिर अगले क्लास में मिलते हैं हम लोग, चलते हैं कुछ और नए कॉन्सेप्ट को लेकर अगले क्लास में, ठीक है। तो फिर अगले क्लास तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है।